प्याज के दामों में जबरदस्त उछाल आया है। आम दिनों में 20 से 25 रुपए किलो बिकने वाला प्याज 60 रुपए किलो बिक रहा है। corona काल में बढ़ती महंगाई लोगों की परेशानी का सबब बना हुआ है। प्याज के साथ आलू के दाम भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। व्यापारियों की माने तो आलू प्याज की कीमत में तेजी बनी रहेगी और लगभग एक महीने तक लोगों को महंगाई से राहत नहीं मिल पाएगी। बाजार में आलू प्याज की भरपूर आवक है, लेकिन दाम अधिक होने के कारण लोगों को खरीदने के लिए कई बार सोचना पड़ता है। महाराष्ट्र क्षेत्र में हुई भारी बारिश के चलते प्याज की फसल को काफी नुकसान पहुंचा है। प्याज की फसल को नुकसान की खबर सामने आने के बाद ही प्याज के दाम में उछाल आना शुरू हो गया था, लेकिन बीते तीन दिनों में प्याज के दाम में उछाल आया और बाजार में प्याज साठ रुपए किलो बिक रहा है। प्याज ही नहीं, आलू के दाम में भी बढ़ोतरी हुई है। सप्ताह भर पहले आलू 35 से 40 रुपए किलो फूट कर बाजार में बिक रहा था, वही आलू अब 40 से 50 रुपए किलो पहुंच गया है। आलू प्याज के थोक व्यवसायी सुनील मुलचंदानी ने बताया कि आलू प्याज के दाम में बढ़ोतरी हुई है। प्याज सत्तर रुपए किलो और थोक में साठ रुपए किलो है। इसी प्रकार आलू थोक में चालीस रुपए किलो व फूटकर में पैंतालीस रुपए किलो बिक रहा है। उन्होंने बताया कि प्याज की फसल खराब होने के कारण दाम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। दिवाली तक प्याज के दाम ऐसे ही बढ़े रहने की संभावना है, जिसके बाद प्याज के दाम में कमी आ सकती है। आलू के दाम में भी एक माह तक तेजी रहेगी। नया आलू आने के बाद आलू के दाम में कमी आ जाएगी। विक्रेता वली ने बताया कि आलू प्याज के दाम में बढ़ोतरी हो गई है। थोक व्यापारियों के पास आलू प्याज के दाम बढ़ोतरी होने के कारण फुटकर में भी आलू प्याज के दाम बढ़ गए हैं। दूसरी ओर बढ़ते दामों के बीच जमाखोरी भी शुरू हो जाती है, जिसके देखते हुए प्रशासनिक अमला भी अलर्ट हो गया है। जिला खाद्य अधिकारी ने बताया कि जिले में जमाखोरी की स्थिति नहीं है। सभी के पास लिमिट से कम मात्रा में प्याज है। प्याज की जमाखोरी न हो, इसके लिए नजर रखी जा रही है। नियमानुसार थोक व्यापारी 250 क्विंटल तक स्टॉक रख सकता है और फुटकर व्यापारी 50 क्विंटल तक स्टॉक रख सकता है।